बिहार में सियम नितीश कुमार की महागडबंधन सरकार के डिप्टे सियम तेजस्वी यादव को उपमुख्य मंत्री बनते ही राज्ज सरकार ने जेट कैटेगिरी का सुरक्षा कवर दे दिया है तेजस्वी के पास नेता विरोधी दल के नाते अब तक वाई कैटेगिरी की सिक्योरिटी थी जिसे सरकार ने अपग्रेट कर दिया है तेजस्वी अब बुलट प्रूफ कार से चलेंगे और उनकी सुरक्षा में खरीब 40 कमांडो और जवान हमेशा तैनात रहेंगे तेजस्वी यादव को जेट कैटेगिरी की सुरक्षा में हमेशा 40 गोर्खा जवान, BMP जवान और स्पेशल ब्रांच के अधिकारी घेरे रहेंगे बुलट प्रूफ कार से लेकर बाखी सुरक्षा इंतजाम चालू हो गया है और तेजस्वी गुरुआर को घर से बाहर नई सुरक्षा विवस्था लेकर ही निकले तेजस्वी के खाफिले में उनकी बुलेट प्रूफ कार के अलावा साथ गारिया स्कॉर्ट में चलेंगी जिस पर सुरक्षा में लगे अधिकारी और जवान तैनात होंगी तेजस्वी यादफ के आवाज पर गुरुवार को बड़ी संख्या में राजभर से लोग बधाई देने पहुँचे तो सबको नई सुरक्षा विवस्था से होकर गुजरना पड़ा तेजस्वी के घर के बाहर मैदान में ही आने वाले लोगों से फूल और बधाई कबूल करते नज़र आए तेजस्वी ने इसी दोरान मीडिया के सवाल के जवाब में कहा कि जेडियू अध्याक्ष ललन सिंग ने CBI, ED, Income Tax पर कह ही दिया है कि हम दरते नहीं है तेजस्वी ने ललन सिंग की बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि हम ने उता देते हैं CBI को, ED को, Income Tax को कि वो आए और हमारे घर में ही अपना दफ्तर खोल लें अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योज़ 24